इस वीडियो में बताएंगे मानव रक्त से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके हर एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, रक्त के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए है साइटोलॉजी, ऑप्शन बी है हीमेटोलॉजी और ऑप्शन सी है न्यूरोलॉजी और ऑप्शन डी है वायरोलॉजी। तो रक्त के अध्ययन को हीमेटोलॉजी कहा जाता है, ऑप्शन बी सही है। और ऑप्शन है साइटोलॉजी, तो साइटोलॉजी जो है वो कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहा जाता है। और ऑप्शन सी है न्यूरोलॉजी, तो न्यूरोलॉजी जो है वो तंत्रिका तंत्र के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो न्यूरोलॉजी कहा जाता है। और ऑप्शन डी है वायरोलॉजी, तो वायरोलॉजी जो है वो विषाणु के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो वायरोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रक्त किस प्रकार का ऊतक है? ऑप्शन है तरल संयोजी ऊतक, ऑप्शन बी है फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू और ऑप्शन सी है ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है, ए और बी दोनों। मानव रक्त जो है वो किस प्रकार के ऊतक है? तो तरल संयोजी ऊतक भी है और फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है। फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू इंग्लिश शब्द है और तरल संयोजी ऊतक जो है वो हिंदी शब्द है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में रक्त की मात्रा कुल वजन का कितना प्रतिशत होता है? ऑप्शन ए है सात प्रतिशत, ऑप्शन बी है दस प्रतिशत और ऑप्शन सी है पंद्रह प्रतिशत और ऑप्शन डी है बीस प्रतिशत। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो सही है। मानव शरीर में रक्त की मात्रा कुल वजन का कितना प्रतिशत होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो सही है, सात प्रतिशत होता है। मानव शरीर के परसेंटेज में सात प्रतिशत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के रक्त का पीएच मान कितना होता है? ऑप्शन है seven point one, option B है सेवन पॉइंट फोर और ऑप्शन सी है एट पॉइंट फोर और ऑप्शन डी है थ्री पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, सेवन पॉइंट फोर। मनुष्य के रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो सेवन पॉइंट फोर होता है, ऑप्शन बी सही है। पीएच का फुल फॉर्म होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन या potential of hydrogen. Next question है, मनुष्य के रक्त का पीएच मान 7.4 होने के कारण रक्त क्या है? ऑप्शन ए है अम्लीय, ऑप्शन बी है उदासीन और ऑप्शन सी है क्षारीय और ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है, क्षारीय। मनुष्य के रक्त का पीएच मान 7.4 होने के कारण रक्त क्या है? तो रक्त जो है वो क्षारीय है, ऑप्शन सी सही है। और अम्लीय जो है वो सेवन से नीचे होता है, अम्लीय जो है वो सेवन से नीचे होता है। और ऑप्शन बी है उदासीन, तो उदासीन जो है वो सिर्फ सेवन होता है। और ऑप्शन सी है क्षारीय, तो क्षारीय जो है वो सेवन से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में औसतन कितने लीटर रक्त होता है? ऑप्शन ए है तीन लीटर, ऑप्शन बी है पाँच से छः लीटर और ऑप्शन सी है आठ लीटर और ऑप्शन डी है आठ से दस लीटर। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, पाँच से छः लीटर। मानव शरीर में औसतन जो रक्त होता है वो कितना होता है? पाँच से छः लीटर होता है। ऑप्शन बी सही है। क्वेश्चन है, मानव शरीर में आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? यानी कि रेड ब्लड सेल का निर्माण कहाँ होता है? ऑप्शन है अस्थि मज्जा, ऑप्शन बी है हृदय और ऑप्शन सी है यकृत और ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो सही है, अस्थि मज्जा। अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो जिसको इंग्लिश में बोला जाता है, तो आरबीसी का निर्माण बोन मैरो में होता है। यही क्वेश्चन पूछा जाए कि भ्रूण में आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है, तो भ्रूण में आरबीसी का निर्माण यकृत में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीसी का जीवन काल होता है। ऑप्शन ए है 120 दिन, ऑप्शन बी है 140 दिन और ऑप्शन सी है 150 दिन और ऑप्शन डी है 180 दिन। तो आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल का जीवन काल 120 दिन होता है, ऑप्शन ए सही है 120 दिन। और कहीं कहीं पे होता है कि 100 से 120 तो वो भी सही होगा, 100 से 120 रहे तो वो भी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीसी को कहा जाता है। ऑप्शन ए है ल्यूकोसाइट, ऑप्शन बी है इरिथ्रोसाइट और ऑप्शन सी है ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, इरिथ्रोसाइट। आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल को इरिथ्रोसाइट कहा जाता है। और ऑप्शन है ल्यूकोसाइट, तो ल्यूकोसाइट जो है वो डब्ल्यूबीसी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल को ल्यूकोसाइट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लड बैंक कहलाता है। ब्लड बैंक क्या कहलाता है? ऑप्शन ए है पलीहा, ऑप्शन बी है स्प्लीन और ऑप्शन सी है तिल्ली और ऑप्शन डी है इनमें सभी। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही है, इनमें सभी। तो ऑप्शन ए है पलीहा, ऑप्शन बी है स्प्लीन और ऑप्शन सी है तिल्ली। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही है, इनमें सभी। सभी जो है वो तीनों एक ही को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यूबीसी का जीवन काल कितना होता है? डब्ल्यूबीसी का जीवन काल कितना होता है? ऑप्शन ए है 120 दिन, ऑप्शन बी है 2 से 4 दिन और ऑप्शन सी है 100 दिन और ऑप्शन डी है 10 से 20 दिन। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, 2 से 4 दिन। डब्ल्यू सी यानी डब्ल्यू बी सी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल का जीवन काल जो होता है वो 2 से 4 दिन ही होता है। ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वदाता रक्त समूह है। ऑप्शन ए है blood group O, option B है ब्लड ग्रुप ए बी और ऑप्शन सी है ब्लड ग्रुप ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो सर्वदाता यानी कि सभी को देने वाला ब्लड ग्रुप होता है ब्लड ग्रुप ओ और सभी से लेने वाला जो होता है ब्लड ग्रुप ओ होता है ब्लड ग्रुप ए बी। सर्वग्राही ब्लड ग्रुप किसको बोला जाता है? तो ब्लड ग्रुप ए बी को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में रक्त परिभ्रमण में कितना समय लगता है?
ऑप्शन ए है तेईस सेकेंड, ऑप्शन बी है बीस सेकेंड और ऑप्शन सी है पंद्रह सेकेंड और ऑप्शन डी है दस सेकेंड। यानी कि शरीर में ब्लड को एक चक्कर लगाने में कितना समय लगता है? तो ऑप्शन ए सही है, तेईस सेकेंड लगता है। ऑप्शन ए सही है, तेईस सेकेंड में पूरा शरीर का एक चक्कर लगा लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त समूह की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? ऑप्शन ए है कार्ल लैंडस्टीनर, ऑप्शन बी है हॉपकिंस और ऑप्शन सी है गो, गोल्डस्टीन और ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो सही है, कार्ल लैंडस्टीनर। कार्ल लैंडस्टीनर जो थे वो ब्लड ग्रुप यानी कि रक्त समूह का खोज किए थे। और रक्त समूह कितने प्रकार के होता है? तो चार प्रकार के होता है। कौन कौन? Blood group A, blood group B, blood group A B और ब्लड ग्रुप ओ। और सर्वदाता ब्लड ग्रुप होता है ब्लड ग्रुप ओ और सर्वग्राही ब्लड ग्रुप होता है blood group A B. Next question है, स्वस्थ मनुष्य का रक्तदाब कितना होता है? ऑप्शन ए है सौ बाई नब्बे M M H G, option B है एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी और ऑप्शन सी है अस्सी बाई एक सौ बीस एम एम एच जी और ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी जो होता है स्वस्थ मनुष्य के रक्तदाब कितना होता है, यानी कि ब्लड प्रेशर कितना होता है, तो एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी होता है। स्वस्थ मनुष्य का जो ब्लड प्रेशर होता है, बी पी होता है, वो एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी होता है। अब ये वीडियो समाप्त होता है। आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन जरूर दबा दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।